यूनिट पर एमएल आता है, की स्ट्रेंथ में आता है। यह इंजेक्शन ANM नर्स द्वारा लगाया जाता है। यह इंजेक्शन तो आमतौर पर ANM या नर्स ही लगाएंगे, पर क्या होता है कि ये जीवन भर के लिए लगाना होता है इंसुलिन इंजेक्शन, तो हमें पेशेंट को भी बताना होता है कि अगर वो घर पे हो तो कैसे लगाएंगे। तो कुछ तथ्य हैं जिनसे हमें अवगत कराना चाहिए पेशेंट को। फर्स्ट है इंसुलिन का प्रकार एवं स्ट्रेंथ। इंसुलिन किस टाइप का है, उसका स्ट्रेंथ कितना है, फोर्टी यूनिट है या हंड्रेड यूनिट है, तो ये पेशेंट को बताना है। नेक्स्ट है इंसुलिन की मात्रा। इंसुलिन की मात्रा कितना लग, कितना देना है, कब देना है, ये सब हमें पेशेंट को जानकारी देनी है। नेक्स्ट है सबक्यूटेनियस इंजेक्शन हेतु स्थान एवं इंजेक्शन लगाने की तकनीक। मतलब सबक्यूटेनियस इंजेक्शन दे रहे हैं तो कहाँ लगाना है, कैसे लगाना है, ये सब पेशेंट को हम बताएंगे। नेक्स्ट है इंजेक्शन की जटिलता तथा उससे बचाव। इंजेक्शन का जो कॉम्प्लिकेशन होगा उससे क्या बचाव कर सकते हैं, ये पेशेंट को बताना है। इंसुलिन की वायल या पेन को रखने का सही तरीका। इंसुलिन की जो वायल होती है और पेन होती है उसको कैसे रखना है वो बताना है, हमें फ्रिज में रखना चाहिए उसे। नेक्स्ट है सिरिंजों का रखरखाव तथा उपयोग पश्चात निस्तारण। मतलब अगर हम यूज़ कर लिए सिरिंज तो उसको अच्छे से रखना और निडल को हमें फेंक देना है। सिरिंज और निडल को हमें लगाने के पश्चात फेंक देना है, ये पेशेंट को बताना है। नेक्स्ट है इंजेक्शन का रिकॉर्ड रखना। इंजेक्शन कब कितना दिया है वो हमेशा नोट डाउन करना है पेशेंट को। डायबिटिक को इंजेक्शन स्थल के रोटेशन के बारे में भी समझाना चाहिए। मतलब अगर कोई डायबिटीज़ पेशेंट है और वो इंसुलिन इंजेक्शन ले रहा है, अगर एब्डोमेन में ले रहा है हमेशा से, तो उसको आर्म में, थाई में भी लेना चाहिए। ये सब हमें बताना है, कैसे लेना है, ये सब हमें पेशेंट को जानकारी देनी है। जैसे यहाँ दिखाया गया है इंजेक्शन स्थल। नेक्स्ट हम क्या पढ़ेंगे, आयुष की स्वीकृत विधियों का समावेश करना, integrate accepted practices of AYUSH. तो पद्धति इसमें क्या क्या आएंगी, आयुर्वेद, होम्योपैथी, सिद्ध, यूनानी एवं योग चिकित्सा। आयुर्वेद में मधुमेह रोग का नाम होगा, होम्योपैथी में भी मधुमेह। औषधि क्या क्या देना है, करेला, नीम की पत्तियाँ, सदाबहार, ये सब पत्तियाँ के लिए हमें पेशेंट को बोलना है। चिकित्सक के निर्देशानुसार, जो भी आयुर्वेदिक डॉक्टर होते हैं उनके अनुसार ही लेना है पेशेंट को। होम्योपैथिक में सिजीनियम जे क्यू होता है जो कि हमें डायबिटीज़ में देना चाहिए पेशेंट को, वो भी हमें चिकित्सा के अनुसार ही लेना है। आठ से दस बूंदे लेना चाहिए चार से चार घंटे बाद। सिद्ध यूनानी एवं योग चिकित्सा, मतलब जो सिद्ध यूनानी, मतलब हमें योगा भी पेशेंट को बताना है, पैरों के, जैसे कि मैंने बताया था पैरों के व्यायाम, हाथों के, तो ये सब हमें पेशेंट को बताना है करने के लिए। Thank you so much class.